मानती हूँ कि bahubali उन चुनिंदा फिल्मों में से हैं जिनमें visual effects का अच्छा यूज़ किया गया है, लेकिन मुझे पूरी तरह ऐसा नहीं लगता। पहला पार्ट visual effects के हिसाब से ख़राब था। मैं उम्मीद करती हूँ कि विजुअल इफेक्ट के मामले में थर्ड पार्ट मुझे निराश नहीं करेगा। मैंने ये भी सुना है कि माहिष्मती साम्राज्य को बनाने में दुनिया के तीन बड़े स्टूडियो की मदद ली गई थी, पर मुझे अब तक समझ नहीं आया कि हम अपनी फिल्मों में वो वास्तविकता क्यों नहीं ला पाते जो हॉलीवुड या दूसरी फिल्म इंडस्ट्रीज़ में देखने को मिलते हैं। शाहरुख खान का ड्रीम प्रोजेक्ट और उनकी बड़ी फ्लॉप रावण के visual effects bahubali से कहीं बेहतर थे। मैं तो कहूँगी कि रावण के इफेक्ट्स bahubali, ईगा, मखी, क्रिश की सभी सीरीज़ और मोहनजोदारो से काफ़ी बेहतर थी। हम बस मेकर से यही उम्मीद करते हैं कि वीएफएक्स की आड़ में मूवी की ओरिजिनलिटी ना छीने। हमें bahubali 3 में वीएफएक्स का तड़का भी ऑथेंटिसिटी के साथ चाहिए। मुझे लगता है कि आप मेरी इस बात से सहमत भी होंगे। एक फिल्म मेकर बनने की चाह रखते हुए मैं जानती हूँ कि कैसे डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर पंच, डायलॉग्स और गानों को फिल्म में डालने पर मजबूर होते हैं। मैं समझती हूँ कि गाने बॉलीवुड स्टाइल फिल्मों के लिए ज़रूरी भी हैं, लेकिन bahubali के गाने बहुत बेकार हैं। इस मूवी में जैसी कोरियोग्राफी की गई है उसे देखकर लगता है कि जैसे राजामौली गानों को कहीं बाहर से लाए थे। bahubali में उन जगहों पर गाने थे जहां नहीं होने चाहिए थे, जैसे शिवुडू के झरने पर चढ़ते समय, इसके बाद अवंतिका के उस शख्स के प्यार में पड़ते समय जिसने उससे मॉलेस्ट किया था, और वो आइटम नंबर जिसमें दो हट्टे कट्टे लड़कों के साथ तीन लड़कियां डांस करती हैं। राजामौली से बस इतना रिक्वेस्ट है कि इस bahubali 3 में इस तरह की अननेसेसरी चीज़ें ना दिखाएं जिसके ऑडियंस को गलत निकालने का मौका मिल जाए। अब प्रभास ने एक इंटरव्यू में कहा था कि हर मूवी bahubali नहीं हो सकती, ये अलग है। मूवी के लिए कई चीज़ों पर काम किया गया है, इसमें कई चीज़ पहली बार हुई है, इसने बाधाओं को तोड़ा और कई अन्य चीज़ें। एक और bahubali बहुत ज़्यादा है, जैसी चीज़ें bahubali केवल एक बार होती है, अब बाबर इसकी उम्मीद नहीं कर सकते, यह जादू है। लेकिन इतना कहने के बाद मुझे उम्मीद है कि S S Rajamouli bahubali 3 बनाएंगे। तो अब आप बताओ आप कितने एक्साइटेड हो bahubali 3 को लेकर। हम फिर मिलेंगे, बाय बाय।